यह जिलात आइक वारड़सी के सोशल मीडिया पर उपलब्द है डी टीए वारड़सी करके नाम है तो जैसे आप यह दिख रहे हैं मारा इतरती वारशिक समान समारों का एक न्यूस पेपर का कटिंग है यह हमने 75,000 रुपए जिलात आइक वारड़सी ने 75,000 रुपए जो है इनवल एवार्ड स्रिमनी करने जा रहे हैं उसमें भी हम 50,000 रुपए खिलाड़ियों में और प्रसिच्चकों में डिस्टिबूट करने जा रहे हैं यह मेजर ध्यांचंदर के पुन्नेतिती में हम लोग ने 2021 में किया था तो यूपीटिय भी करें क्या दिक्कत है यूपी भी नहीं कि यूपीटिय नहीं कर सकता यूपीटिय कर सकता है आप भी लाखोरों पर डिस्टिबूट कर सकते हैं हमें क्या जरूवत है आपके बारे में आलोचना करने की और आपके बारे में कुछ कहने की हम तो तारीफ करेंगे जिसना आलोचना नहीं कर रहे हैं उसका 10 कुना तारीफ करेंगे यह निश्चित तोर पर मैं बता रहा हूं क्योंकि हमें कोई थोड़ी न अच्छा लगता है आलोचना करना यह हर मैने आप अगर हमारा एस्टेशन का डेटेल लिखेंगे तो हम यह अपडेट कर देते हैं कि हमारे एस्टेशन के खाते में कितना पैसा है किन-किन माध्यम से पैसा आया और किन-किन चीजों पर पैसा खर्चा हुआ है डिटेल डिस्क्रिप्शन अपने टीम भी देते हैं क्योंकि कई बार चैरिटेबल खर्चे होते हैं किसी से अगर हम किसी वेंडर से कुछ समाल ले रहे हो हमें जादा डिसकाउंट पर दे र होता है उसे पूरा बना करके चलते हैं तो आप लोग भी करिए हमें कोई दिक्कत नहीं है और हमें बहुत खोशी होगी तो मैं पूरी क्लारटी के साथ दुबारा निभाना अपनी बात को दोहराना चाहता हूं आप सभी के समक्ष कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है और जो कैसी होनी चाहिए जैसा कि अगर आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जिला टाइकवानो संग वाराडसी एक डेमोक्राटिक सिस्टम के तहत चलती है हमारा एक 18 पेस का कॉंसिटूशन है और कॉंसिटूशन जो है हम सभी के सुझाओ पर बनाए है सभी मेंबर्स का और जो बेस्ट हो सकता है और हम समय समय पर चीजों को इंप्लिमेंट भी करते रहते हैं कि क्या बहतर होगा खिलाडियों के लिए अगर कोई भी संस्था मुझे लगता है कि इस तरीके से अगर काम करेगी ट्रांसपेरेंसी फिनेंसियल सिस्टम में और कारे शैली में जो सा अगर के साथ बोलना पड़ेगा और इस तरीके से जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा तो फस्ट फॉल अब मैं फिर से क्लियर करना चाहता हूं कि पहली बात तो यह सोच गलत है दूसरी चीजी जूश रहा हूं मेरे मन में क्या है और मैं क्या खरना चाहता हूं यह क्यों नहीं बात करते मैंने दिखाया है कि 20 लाख रुपे खर्चा हो रहे हैं उसके बावजूद पास्पोर्ट की कमी से एक प्लेयर नहीं जा पा रही है इंटरनेशनल खेलने के लिए फर्स्ट वर्ल्ड कैड़िट चेंपियंशिप तो उस पर चर्चा क्यों नहीं हो रही ह इस बात पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है कि आगे से हमारे पास प्लेयर जाएं हम सर्फ ख्योरगी में नहीं पुमसे में नहीं बलकि पैरा में भी अच्छा करें हमारे ही यूपी की एक कोच जो है कि पैरा उलम्पिक्स में गई कितना प्राउड वाली बात है तो इस पर भी बात करिए उनसे बात करिए कि क्या-क्या वहां पर उन्होंने अब्जर्व किया हम और क्या-क्या इंप्लिमेंट कर सकते हैं इस पर भी बात होनी चाहिए कि लखनो में ओलम्पिक क्वालिफिकेशन के लिए ट्राइल के लिए तो टीम नहीं जा पाई वो अलग बात है जो select हुए वो नहीं जा पाए, लेकिन जो selection हुआ उसमें हमारे UP से कोई काबिल क्यों नहीं था, आप सभी लोग तो खिलाडियों के भले के लिए अगर आज UP से लोग काबिल होते वहां पर जाते participation के लिए, तो मुझे यहां आ करके बोलने की आवशकता बिलकुल भी नहीं प मैं बात अब इंडिया ताइक enters की लोगों ने का यी भी आरूह सकत है तो मैं बदाना चांथा हो कि मेरी बातचीत सभी से रहती है, मैं किसी व्यक्तिकत दुष्मनाना ही हूँ, मैं जो system में करें फॉलको खराब लगता है, वो उस भराब कर arch itself और मेने नतर पन चाना, आप तो जिस मुद्दे पर मैंने UPTA से सवाल किया था और आप लोगों की डाउट को क्लियर करने के लिए इंडिया टाइकवांडो में भी मुझे जो गलत लगता है और इंडिया टाइकवांडो मेरी नजरों में क्या है और उसकी प्रती मेरी क्या एक्जेक्ट छवी है वो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करना चाहता हूँ तो मैंने पूछा था उत्तर पुझेस टाइकवांडो असोसेचिंट इन आउगनाजेशन से अलग कैसे है और इस पर जो सवाल क्या था यहीं सवाल इंडिया टाइकवांडो के लिए है कि वो उसका नाम इंडिया टाइकवांडो है और एक अधीनेटीड ओगनाजेशन है जो खिराडियों को definitely platform देती है international championship में participate करने के लिए valid championship में participate करने के लिए India Taekwondo से जो लोग participate करते हैं उनका career नहीं बिगड़ता ये जो swindling सब्द का इस्तमाल है वो उपयूगत नहीं बैठता लेकिन जो काम है India Taekwondo का वो इनी सब organization से मिलता जूलता है मिलता जूलता इसलिए है कह रहा हूं क्योंकि इंडर Taekwondo की जो भारी भर कम फीस है जैसे ये 2021 का online championship जो हुआ था उसका मैं आपके सामने जो है की outline खोला हुआ है मैंने और इस outline खोल जो मैंने update कर रखा मेरे पास documents अभी के है अभी के TFI के जो भी है मतलब सब कुछ नहीं है फिर भी काफी कुछ है सब कुछ नहीं फिर भी काफी कुछ है तो यहां पर भी मैं यह चीज दिखाना चाहता हूं कि इन्होंने क्या लिखा था इंट्री फीज 700 रुपया ताइम पे अगर आपने फीज जमा कर दें उसके लिए ओनलाइन चेंपिंशिप याद रखिए और एक हजार रुपया अगर आप लेट जमा करते है नो रिफेंट पॉलिसी ओनलाइन सर्टिफिकेट और मैडल जो चीतेगा उसको मैडल देंगे और इंडिया ताइकवंडो का अभी कंडिशन कुछ वैसा ही है क्योंकि नीचे एक अच्छा था नोट लिखा हुआ है special note तिल नेक्स्ट ओपन और रेगुलर चैंपेंशिप दे सलेक्शन ऑफ इंडियन पॉम्से टीम फर आल इंटरनेशनल पॉम्से इवेंट रिकमेंड़ बाई एमन ने में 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 नेस्ट असोसिएशन इस एमनने का अर्थात वल्ल ताइकवंडो से है दुनिया के सुप् स्पॉंसर करेगी आने वाले ओनलाइन चैंपेंशिप के लिए ओनलाइन इवेंट्स में यहीं सोच करके मैंने भी अपनी टीम को पार्टिसिपेट कराया था हमारे प्लेयर्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और हमने कई सारे गोल मेडल जीते लेकिन किसी को भी जैस माफ करी गया तो यह मैंने ओपन ही किया था अच्छा यह दो बार ओपन हो गया है यह 2022 का है और अंगाबाद की चैंपियंशिप है आप सभी लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं तो यह UPTA से कम नहीं है मतलब यह तो TFI में भी होता था 2045 का मैंने जिक्र किया कि उत्तरप्रदे लगनों के खेलने के लिए गये थे तो यह इस बार का है और इसमें साफसा पड़ सकते हैं क्या पंदरसों रुपए इंट्री फीज से यह आफ लाइन है और पंदरसों रुपए इंट्री फीज से फिर लेट फीज दो है 4000 रुपए तक पहुंच जाती है तो मैं अलोचना इसका भी कर रहा हूं और तो पुराना अनभाव रहा उस अनभाव के अधर पर आजयर प्रोटेस्ट में अपनी टीम को नहीं भेज रहा हूं देस्पाइट की इस पर लिखा हुआ है कि जो बच्चे सेलेक्ट होंगे उसको फिर वह मोका देंगे तो पिछली बार का जो वा कि खिलाफ नहीं बोलते हैं वो भी तो गलत कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है लेजे कर दिया आपकी खुशीक्स के लिए आप सभी लोगों के लिए मुद्दे पर अगर हम बात करें तो ज्यादा बहतर है और मुद्दा फिर से आता है कि इंडिया ताइक्वांडो क्या है में न कि अगवकों ए कर रेकांडां खता है मुझे आई डिया डिया नि देखा था मैंने और शीम कि सकते हम लिए कोशी पीज ..." फीष है तो यह हर साल 500 रुपया उसे देना पड़ेगा अपना काइड रिन्यूवल के लिए हैनल सिस्टम रिन्यूवल के लिए और जो एक बार अलड़ी राष्ट्री रेफ्री है उसको दुबारा से रेफ्रेशर कोर्स करता है तो उसको 2000 रुपय देने पड़ेंगे तो यह सारी ची किसे बहुत ही सपस्ट है कि सत्ता और साशन से पहले जो है कि सुशाशन और व्यवस्था की बात करिए कौन लेडर है वह इंपॉर्टेंट नहीं है किस प्रकार का लेडर्शिप होना चाहिए और किस प्रकार की व्यवस्था होनी चाहिए यह ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेजर्टी जो लोग है जो सिस्टम में हैं उनके समर्थन से बनना चाहिए तो यह में नजरों में इंडिया ताइकवांडो है अब इंडिया ताइकवांडो को मैं क्या समझता हूं तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि यह पंच तंत्र की कहानी थी पंच तंत् आप इस पिक्चर को देख पा रहे हैं कि कभी दर कभी वदर और अंत में सारी रोटी गायब जब India Taekwondo ने देखा कि Taekwondo में क्या बहतर से बहतर कमाई करी जा सकती है तो उन्होंने यह सब कर लिया क्योंकि India Taekwondo अब तक जो कर रहा जैसा कि मैंने भी screen share करके दिखाया भी वो सब कुछ पहले से चला आता रहा है दोजार चार पांश की मैंने उत्रप्रदिस टाइकवांडो असोसेशन की कहानी बताई कैसे हाथ खड़ा कर दिया गया कैसे एक लाग से अधिक रुपया का चंदा लगाया क्या कैसे माबाप ने भी मैनेज किया लोन लेकर के मैनेज कि अधिक आप मैंने पताया था उनका नाम भी लिया था जिस प्लेयर की मैं बात कर रहा हूं तो यही है मैं नजरो में इंडा टाइकवांडो की कहानी कुछ टी अफ़ाई के भी वैसी है तो मैं वही हूँ जो सही को सही कहता हूं गलत को गलत मुझे खुशी होगी कि अगर ल मज़दार लोग हैं वो कहते हैं मैंने आप सभी के सामने यह दिखाया यह चिट्थी जो खुद इंडिया इंडियन ओलंपिक एसोसियेशन के जॉइन सेक्रेटरी ने लिखा है और इस और इस और इस के बारे में लिखा है कि यह सल्फ फंडिट क्या करती है तो यह जो और कर रही है वहीं सेम काम UPTA कर रहा है वहीं सेम काम शायद इंडिया आइकवांडो भी कर रहा है फर्क इतना है कि इंडिया आइकवांडो के अफिलेटिड ओगनाजेशन है जो खिलाडियों के एक अपरशुनिटी दे रहा है और वो अपरशुनिटी वैलेट चैंपेंशिप फरक कितना ही है तो सभी लोग समझदार हैं और लोग तो बिहाइंड दे सीन की चर्चा कर लेते हैं जिस चीज की मैंने अब इक्षा नहीं करी है उसकी भी चर्चा होगी मुझे कुछ पांच-शे लोगों के कॉल आए और इनी इस बात पे ज़्यादा चर्चा थी तो मैं चाहता हूं यह चर्चा ना हो इस बात की चर्चा ज़्यादा हो कि इंडिया ता एक वंडो या कोई भी ओर्गनेजिशन सही क्या है और गलत क्या इसकी चर्चा ज़्यादा होनी चाहिए और सभी लोगों को सही को सही बोलना चाहिए और जो गलत है उसे गलत कहना चाहिए और एक खास चीज मैं जो है कि आज दिखाना चाहता हूं कि यह जो मैं गलत-गलत कह रहा हूं यह मैं ही गलत नहीं कह रहा हूं यह Indian Olympic Association के जो है कि अध्यक्ष नरेंदर बत्रा जी भी कर रहे 2019 के last, I think October 2019 में मेरी उनसे एक मुलाकात होती है और उस मुलाकात की दौरान मैंने उनसे कुछ प्रस्न किये थे और प्रस्न यह था कि हमारे ताइकवांडो कभाविश कभ ठीक हो सकता है या हमारा ताइकवांडो ठीक हो सकता है तो उस पर उनने कुछ जवाब दिया था और उनके मन में क्या चविए एक मिनट का एक वीडियो क्लिप है जो मैं आप सभी के समख्च शेयर करना चाहता हूँ और उमीद है कि आप लोग इसे ध्यान से देखेंगे इस तूस नैने सब्सक्राइब अपके इस तिंक जस्त अ सेकंड ये तो ये एक मिनट की क्लिप आप लोगों को साथ बहतर सोचने में हेल्प करेंगी और आप साथ चीजों को बहतर तरीके से समझ पाएंगे a lot of disputes in this in the NSF from last so many years over a decade since I started this sports as a school going kid and it's been 14 years I'm seeing disputes so do you have any action plan anything so that there cannot be any kind of dispute or the athlete may not suffer मैं आपको जवाब देता हु, पहले यह चाहता हु, भी आपको जवाब देता हु, पहले मैं आपकी एच समयनना चाहता हु, you said you know, you are seeing this dispute for 14 years, so are you 35 or 40 है क्या यह दर? I am 27, but I started Taekwondhu when I was in class 30. No, I am just joking, I am just on the lighter side. Taekwondhu, I know there is a dispute and there is a ad hoc body that has been formed to conduct the election, we are aware of all the disputes. आप लोगो ने देखा कि कैसे बत्रास आप कह थे कि आप लोगो कहा नो कलर की बेल्ट है सभी का रेट फिक्स है और मैं यह चलने नहीं दोंगा तो एक तरफ इन्होंने आशवाशन दिया कि यह 2019 का वीडियो है तो एड़ाउक बॉड़ी ताइकपॉंडों के लिए बनाई है और जो है कि वो एड़ाउक बॉड़ी जो है सही तरीके से काम करेगी लेकिन क्या काम कर रही है मैंने आप लोगों को दिखा दिया और आप सभी कि लोगों ने मुझे उम्मिश्टे के देखा भी होगा कि एक तरफ जहां वो बेल्टेस्ट की जो कलर पेल्टेस्ट यह सब नहीं होगा यह सब नहीं होगा पैसे वैसे की बात हो रही है दूसरी तरफ जो है कि फंदरसों रुपए इंडिया था एकमांडों द्वारा जार कि मैं ज़रों में साफ और इस पस्ट रूप से अगर मैं कहूं कि क्या है यह पूरा का पूरा जो सिच्वेशन है पूरीक-पूरी विवस्था है तो मेहीं नजरों में एक लाइन में यह और सफ यहीं है जो आपके स्क्रीन पे शामने है जो आपको दिख रहा है, जो हमने बच्पन में पड़ी, हम सभी लोगों ने बच्पन में ये कानिया पड़ी होंगी, पंच चंत्र की, ये बिल्कुल में नजरों में यही है, इंडिया ताइकमोंडो की सिति वर्तमान समय में, ये मैं अपने अनुभा के अधार पर, अपने अब लोकन के अधार पर कर रहा हूँ, जो मैंने अभी तक दिखा है, कि जो चीजे चल रही थी, ताइकमोंडों फेडरेशन ओफ इंडिया में, पहले जो डिस्प्यूटेट थे, जिन चीजों को हटाने की बात कर रही थी, तो हटाना तो दूर, उनसे भी जादा, मतलब स् समस्याएं पढ़ गई है, तो इंडिया ताइकमोंडों का पूरा का पूरा सिनारियो यही है, और मुझे उमीद है कि आप लोग भी सही को सही और गलत को गलत कहेंगे, अपने स्वैम के विचारों से, अपना स्वैम का अवलोकन करके, और एकबरपुना, जिन लोगों को ब अपने स्वैम में ब्लैक बेल्ट कराईए, आप जिला ताइकमोंडों संग्वारसिक तरह कोच को जो है कि सपोर्ट करिए, उसको एडवांस ट्रेनिंग के लिए पैसे दीजिए, आप जो है खिलाडियों को 100% स्पॉंसर चीप दीजिए, आप एक निश्वलक सेलेक्शन ट चौक भी नहीं है, और मैं गेम को एंज्वाय करना चाहता हूं, एक एथलीट होने के नाते, मेरे लिए सबसे ज्यादा ज्वाय जो है, बैठ करके मैच देखने में होगा, न कि आप लोगों का ये सब चीजें जो हरकत मैंने अब तक हाइलाइट करी है, वो सब हाइलाइट करने के लिए मैं सब नहीं करना चाहता, नहीं मैं इस तरह के सिस्टम में रहना चाहता हूं, बशर्ते इसके लिए आपको कुछ तो करना पड़ेगा ना, ये मैंने तो अगर मतलब मेरे पस ये डिस्टिक्ट एकवंडर असोसियेशन वारनसी का ये सब अक्टिविटीज न हैं तो हम निक करके दिखाया है और अल्रडी रिपोर्ट कार्ड हमने सभी के साथ शेयर करी है, पुरे 24 महिने के लिए, एक दिन की दो दिन की बात नहीं है, पुरे 24 महिने तक, एक स्ट्रेजिक तरीके से किया है, और बकाइदा इमेल करके, 2020 में इमेल करके हम लोगों ने पूछना चाता हूँ, क्या भला कर रहे हैं, एक अथलीट को अगर आपने सहयो किया हो, पैसा दिया हो, सपोर्ट किया हो तो बताइए, एक प्रसिच्छक को किया हो तो बताइए, एक रिफ्री को किया हो तो बताइए, आपका काम है सिर्फ पैसा लेना, और पैसा लेकर के अपने पास डंप कर देना और फिर बड़ी बड़ी बाते करना जिस दिन आप पैसे लेने के बजाए पैसा देना शुरू कर देंगे आपके बारे मैं क्या कोई भी नहीं बोल पाएगा तो अभी वक्त है युनाइटेड रहिए और सही को सही तरीके से काम करें मुझे क्या कि किसी को जरूवत ने होगी इस तरह के बोलने की रिए बहुत बहुत धन्यवाद